फ्रेंड्स, आज आप सीखेंगे लड़ी लाइट बनाना। यह लाइट आप अपने घर पर खुद बना सकते हैं। जैसे कि आपको पता है आगे त्यौहार आने वाले हैं या कोई फंक्शन आने वाला है, कोई पार्टी है, तो आप अपने घरों पर लाइट लगाकर अपने घर को डेकोरेट करते हैं। यहाँ पर हम आपको लड़ी लाइट बनाना सिखाएंगे और फ्रेंड्स आगे भी अलग अलग इफेक्ट देने वाली लाइटें बनाएंगे। उनको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी भी बजा लें ताकि अगली वीडियो आते ही आपके फ़ोन की भी घंटी बज जाए और वीडियो देख पाएँ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, यहाँ पे हमने LED bulb या फिर या बल्ब आप ले सकते हैं और ये holder ले सकते हैं और ये wire लेनी है आपको। तो ये आपको आसानी से जो इलेक्ट्रिक की शॉप होती है वहाँ पे मिल जाते हैं। अगर वहाँ पे ना मिले तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी आप इसको ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें ये देखना है कि हमें हमारी जो लाइट है वो कितनी दूरी पे लगनी चाहिए। जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा इसको साइड में करके बताता हूँ। हमारी ये दो लाइट है जैसे कि, ठीक है, इन दो लाइट के बीच की दूरी मान लेते हैं ये दो लाइट है, ये दोनों एक कलर की होगी, तो ये दो लाइट है, ठीक है, इन दोनों के बीच की दूरी कितनी रखनी है सबसे पहले हमें ये ही निश्चित करना है, ठीक है। उसी हिसाब से हम आगे का काम करेंगे। तो इस तरह से देख सकते हैं ये लाइट इस तरह से लग जाएंगी। चार लाइट हम यहाँ पे दिखा रहे हैं, इसकी जो दूरी है इन दोनों सबकी दूरी को आपने देख लेना, अपने अकॉर्डिंग अपने हिसाब से इसको रख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स मान लेते हैं हमारी ये दूरी है वो हमने इतनी रखनी है, इतनी दूरी पे मान लेते हैं ये हमारे एक wire हमने कट कर रखी है और इसके इतनी दूरी पे हमने ये बल्ब रखने हैं। आप इसको चाहे कितना भी लंबा या नज़दीक भी कर सकते हैं, यहाँ से ऐसे बहुत सारे कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे इतनी जो ये wire हमने कट की है इस हिसाब से wire को कट करके दिखाऊंगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारे पास ये 15 holder हैं, तो यानी कि 15 हम लाइट लगाएंगे। आप कितनी भी लाइट लगा सकते हैं अपनी wire का। अगर आप ज़्यादा लोड डाल रहे हैं यानी कि ज़्यादा बल्ब लगा रहे हैं तो wire का साइज बढ़ा लीजिएगा, यानी कि wire मोटी wire ले लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमने wire ली है, ये wire भी आपको मार्केट में मिल जाती है। तो हमने क्या करना फ्रेंड्स, जो ये wire हमने टुकड़ा लिया है इस wire को हम मेजरमेंट करेंगे यहाँ तक का, ठीक है, और इस तरह से यहाँ पे बेंड कर लेंगे और इसी तरह से यहाँ पे भी बेंड कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से हम करके 15 टुकड़े इसके बना लेंगे। तो चलिए हम इसको पहले इतना ही कट कर लेते हैं और फिर इस तरह से इसके 15 टुकड़े बना लेंगे फ्रेंड्स। तो अभी आप देख सकते हैं 1 2 3 4, 4 तो ये बन गए हैं और इसी तरह करके हम 15 टुकड़े इसके बना के आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं हमने ये 15 पीस 15 टुकड़े wire के कर लिए हैं। इनको हम अभी वायरिंग करेंगे। वायरिंग करने से पहले हम इनको जो बल्ब हमारे इनको हम साइड में कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। हम एक एक holder के यहाँ पे कनेक्शन करने वाले हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक होल्डर लेंगे। होल्डर के अंदर इसके कनेक्शन करने वाले हैं। होल्डर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसकी एक कनोपी है, कवर है और यहाँ पे इसके अंदर दो टर्मिनल होते हैं। तो हम इनमें से एक wire को लेंगे। अभी एक ये wire ले लेते हैं और इस wire को हम क्या करेंगे, जो इसका ऊपर का कवर है फ्रेंड्स, इसके पीछे से ये जो होल दिया गया है इसके अंदर से इसको यहाँ से निकाल लेंगे। निकालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हमने एक छोटी सी गांठ लगा लेनी है। गांठ क्यों लगानी है अभी मैं आपको उसका भी लॉजिक बताने वाला हूँ। ज़्यादा बड़ी नहीं लगानी फ्रेंड्स, आपको ये छोटी सी ही लगानी है, ठीक है। उसके बाद आगे से इस तरह से इसको छील लेना है। तो इसको हम छील लेते हैं और फिर इसके कनेक्शन करके आपको दिखाएंगे। ये है फ्रेंड्स पहले वाला जो एंड पॉइंट पे जो होल्डर होता है उसके कनेक्शन, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके दो टर्मिनल है। तो एक टर्मिनल के अंदर हम इसको इस तरह से करेंगे कि ये निकले ना, थोड़ा लूज करके इस टर्मिनल को, और यहाँ पे इसको अच्छे से टाइट करेंगे, ठीक है। ये यहाँ पे एक टाइट हो गया और इसी तरह से हम दूसरे वाला भी टाइट कर देंगे। तो इसको भी हम इस तरह से थोड़ा सा बेंड करेंगे और दूसरे वाले के अंदर लगा के टाइट कर देंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स इस गांठ लगाने का क्या फ़ायदा होगा। मान लेते हैं हमने ये गांठ लगाई है, ठीक है, और इसको वहाँ तक पहुँचना है फ्रेंड्स, जो ये होल है ना वहाँ तक पहुँच जाए, इतना लंबा इसको रखना है गांठ को, ठीक है। ये गांठ लग गई है। अभी इसको जब यहाँ पे टाइट करेंगे तो वो गांठ वहाँ पे पहुँच रही है होल तक, ठीक है, पहुँचने की, और इसको हम टाइट कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। जब भी ये खिंचाव होगा ना फ्रेंड्स, इसका जो खिंचाव है वो टर्मिनल के ऊपर नहीं आएगा, वो गांठ के ऊपर यहाँ पे होल के साइड में अटक जाएगी गांठ और वहाँ पे इस गांठ का असर हो जाएगा, टर्मिनल नहीं टूटेंगे। तो ये था एक गांठ लगाने का फ़र्क, ठीक है। अभी फ्रेंड्स क्या करना है, हमें दूसरी wire लेनी है, एक wire और लेनी है इस तरह से, एक wire ये होगी, एक wire ये होगी, इन दोनों को साथ में रखना है और एक और होल्डर, एक दूसरा होल्डर लेना है, इसको भी इस तरह से खोलना है। खोल के इसकी जो कनोपी है इसके अंदर से दोनों wire निकालनी है फ्रेंड्स, इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पे भी एक छोटी सी गांठ लगानी है, ज़्यादा बड़ी यहाँ पे भी नहीं लगानी क्योंकि इसके अंदर से फिर ज़्यादा गांठ हो जाएगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये गांठ हमने लगा ली है। और इनमें से जो ब्लू कलर के हैं वो ब्लू कलर के साथ दोनों को साथ एक साथ जोड़ लेते हैं और जो ये दूसरे येलो कलर के हैं उनको हम अलग से रख लेते हैं इस तरह से। कलर हमें एक ही रखना, कलर कोडिंग मिक्स मैच नहीं करनी फ्रेंड्स, ठीक है। और इसको हम क्या करेंगे, जो हमारा ये होल्डर है उसके इस वाले पॉइंट पे जोड़ देंगे एक को।
तो ये जुड़ गया और दूसरे वाले wire को हम इस वाले पॉइंट पे जोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे टाइट हो गया और इसकी जो कैनोपी है इसको भी हम, इसका जो ऊपर का कवर है इसको भी टाइट कर देंगे। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं ये यहाँ पे भी गांठ लगी हुई है, आ गई है। तो इस तरह से फ्रेंड्स इसकी ये एक wire हो जाएगी और आगे वाली की ये एक wire हो जाएगी। और इसी तरह से नेक्स्ट वाले में यहाँ पे एंटर करेंगे और गांठ लगा के टर्मिनल कर देंगे। तो चलिए जल्दी जल्दी से हम सारे के सारे इस तरह से कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि कैसे ये हुआ है। तो फ्रेंड्स ये अभी लास्ट holder आ चुका है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये हमारी लास्ट wire है तो इसको हम सबको सप्लाई देने के लिए जो हमारी जो लंबी wire होगी जिससे हम सप्लाई देंगे उस wire को भी इसी के साथ में कनेक्ट कर लेंगे। तो आप जिस तरह से हमने ये बाकी wire कनेक्ट की है उसी तरह से हम यहाँ पे भी एक गांठ लगाएंगे और यहाँ पे भी उसी तरह से कनेक्शन करेंगे। जो कलर हमारे मैच होते हैं उसी कलर को मैच करके हम यहाँ पे भी कनेक्शन कर देंगे। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं हमने ये लड़ी यहाँ पे इस तरह से holder के कनेक्शन कर लिए हैं। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे सारे के सारे लगा के दिखा। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से ये सारे के सारे कनेक्ट हो गए हैं। अभी हम क्या करेंगे, जो हमारी ये wire है फ्रेंड्स इसके आगे आप या तो ऐसे लगा सकते हैं, मैं बोलूँगा कि आपको यहाँ पे एक 2 पिन टॉप लगा देना चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम एक 2 पिन टॉप लगा देंगे और उसके बाद इसके अंदर लाइट लगा के आपको चला के दिखाएंगे कि कैसे ये वर्क करेगा। तो 2 पिन टॉप लगाना बिल्कुल आसान होता है फ्रेंड्स। इसके अंदर दो टर्मिनल होते हैं, दोनों टर्मिनल के अंदर दोनों wire जोड़ देनी है और टाइट कर देना है और कस देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने 2 पिन टॉप को लगा लिया है। अभी हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो जितने भी हमने ये holder लगाए हैं उनके अंदर सबके अंदर कलर मैचिंग के अकॉर्डिंग, जैसे यहाँ पे ब्लू कलर लगा रहे हैं तो उसके बाद हम दूसरे वाले पे येलो कलर लगा देंगे, ठीक है, जिससे कि थोड़ा लुक अच्छा आएगा। और यहाँ पे हम जैसे कि वाइट। फ्रेंड्स अभी हमने सारे के सारे बल्ब को लगा लिया है। अभी बारी है इनको ऑन करके देखने की। फ्रेंड्स अभी इसको हम ऑन करके देखते हैं। फ्रेंड्स इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर इसको सिंपली यहाँ पे स्विच को लगा देंगे। और अभी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये लाइटिंग के कैमरा है, जो कैमरे की जो लाइट है उसकी वजह से दिखाई नहीं दे रहा। अभी मैं आपको अंधेरे के अंदर इसको लगा के दिखाऊंगा, तब आपको पता चलेगा कि इसकी लाइटिंग कैसी है और क्या इसका इफेक्ट आ रहा है। चलिए फ्रेंड्स एक बार इसको लाइटिंग के अंदर और अंधेरे के अंदर और देख लेते हैं कि कैसी इसकी आ रही है।
तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं रात के अंदर इसका कैसा लुक देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आपको वीडियो के प्रति कोई सवाल सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।